ओम शांती 21-1-1979 की अव्यक्तवानी अमरत वेले प्राप्त दिव्यश्ण देश आज जब वतन में गई तो सभी बच्चों की ओर से बाबा को याद प्यार दी और अर्जी डाली ब्रह्मा बाबा को भी अर्जी डाली तो ब्रह्मा बाबा यही बोले कि मेरा हाथ तो शिव बाबा के पास है जो कराएंगे हम वही करेंगे हमने शिव बाबा से बोला बाबा इतने सभी आपके बच्चे हैं आप सभी आशाएं पूर्ण करने वाले हो बाबा एक आश हमारी पूर्ण कर दो तो बाबा ने फोरण एक डाल दिखाई जिसके बीच में लिखा हुआ था भावी टाले नहीं टले तो हमने बाबा को कहा अगर यही भावी है तो सभी बच्चे जो इखटे हुए हैं विश्य बाबा और ब्रह्मा बाबा दोनों से मिलना चाहते हैं बाब दादा ने कहा जैसे हमेशा बाब दादा बच्चों से मिलते हैं वैसे आज भी बच्चों से मिलेंगे फिर शिवाबा ने ब्रह्मा बाबा से कहा कि आपकी क्या राय है शिबावा ने कहा कि जब बच्चा बड़ा होता है तो बाप और बच्चा समान होता है तो मैं भी मुरब्वी बच्ची की राय बिना कुछ नहीं कर सकता हूँ पहले बाप फिर बच्चा अभी है पहले बच्चा फिर बाप तो यही वतन में देखा दोनों ही एक समान और एक दोके बहुत इसनेह और प्रेम में थे जैसे दो मित्र मिलते हैं ऐसे ही बाप दादा दोनों की आपस में रुह रहान की सीन दिखाई दे रही थी ब्रह्मा बाबा कहें जो आग्या और शिव बाबा कहें जो बच्चे की राय दोनों ही मुस्कुरा रहे थे हमने कहा एक सेकेंड के लिए बच्चों से मुलाकात करके आईए उस समय दोनों की तरफ देखा तो आखों से ऐसा लगा कि जो शिव बाबा ने कहा वह ब्रह्मा बाबा को मन्जूर था बाब दादा गुलतार संदेशी के तन में पधारे और महावाक के उच्चारण किये आपको आकारी बनाने बाब दादा अभी भी कायम है और कायम रहेगा अभी बाब दादा आप रोहानी रतनों से मिल विदाई लेते हैं फिर मिलेंगे जो होता है उसमें कल्यान है बाब दादा और कल्यान और कोई शब्द नहीं संदेशी के वापिस आने पर वतन का संदेश बाबा ने कहा प्यार और याद जैसे इस समय हर एक के अंदर बाबा देख कर आए हैं ऐसे ही याद और प्यार हमेशा कायम रखेंगे यह याद और प्यार जैसे की एक रस्सी है उस रस्सी को कायम रखना है इस रस्सी के जरिए बीच में मिलते रहेंगे बाबा ने कहा इस्थापना का कारई जो और जैसे आदी से चला है अंत तक ऐसे ही चलेगा अंतर नहीं जिन बच्चों को बाबा निमित रखते हैं उन्हों द्वारा बाब दादा सभी बच्चों को डारेक्शन देते रहेंगे और बच्चे अनुभव करते रहेंगे कि कैसे बाब दादा की इखटी डारेक्शन होगी संगम युक पर बाब दादा दोनों को अलग नहीं होना है बाबा ने कहा सभी को दो शब्द कहना अटल और अखंड यह बाब दादा दोनों की सौगात है जैसे कोई बड़े लोग कहां जाते हैं तो सौगात देते हैं ऐसे बाब दादा दोनों ही दो शब्दों की सौगात देते हैं अटल और अखंड इसे बुद्धी रूपी तिजोरी में ऐसे रखें जो कितना भी कोई चुराने की कोशिश करे तो भी सौगात सांत रहे फिर बाबा ने कहा अब थोड़े समय के लिए विदाई लेता हूँ फिर जैसे जैसे कारे होगा डारेक्शन देता रहूँगा अच्छा ओम शांती आप द्रिष्टी यूही दे ते रहो बाबा आप द्रिष्टी यूही दे ते रहो बाबा सुख सागर में गहरे उतर जाओं हूँ पल के ना पल भर बंद मेरे हूँ पल के ना पल भर बंद मेरे इन लहरों को दामन में भर जाओं आप द्रिष्टी यूही दे ते रहो बाबा